Behind closed doors, I'm a fool for your love.
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
तो गाइस Makar sankranti का ये हमारा पहला ट्रेड है। आप देख सकते हैं thirty eight thousand one hundred C हमने 465 से 470 की रेंज में बाय करने को दिया हुआ है। फिलहाल कॉस्ट प्राइस में ही इसका रेंज चल रहा है। अब देखते हैं, हम आपको मैं टारगेट और स्टॉप लॉस और एंट्री हमारी ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या होता है। ये हमारा एंट्री प्राइस है और नीचे हमारा स्टॉप लॉस है, ठीक है। अब मैं आपको टारगेट ड्रॉ लगा के दिखा देता हूँ कि हमारा टारगेट लेने वाला है, कि मैं टेलीग्राम पे भी अपडेट कर देता हूँ कि हमारा टारगेट ये ले, रहने वाला है, सो that आपको भी तसल्ली हो जाए कि मैं कुछ गलत टारगेट या ऐसा कुछ नहीं दे रहा, ठीक है। आपके सामने अपडेट करता हूँ इनको। इसमें कैसा है कि आप जितना स्टॉप लॉस लगाते हैं ना, हमको उतना टारगेट तो एटलीस्ट लेना चाहिए, वन रेशियो वन रखना चाहिए तो बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो पॉसिबल टारगेट मैं दे देता हूँ इनको 483 से लेके 487 के आसपास का, ठीक है। अब देखते हैं कुछ मूवमेंट आती है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ, तब तक मैं पॉज करके रिज्यूम करूँगा, ठीक है। तो गाइस 2-4 मिनट हुए हैं तो थोड़ा बहुत अपसाइड आया है, 478 का हाई बना चुका है। मेरे को अपडेट तो करना पड़ेगा टेलीग्राम पे, because क्या वो लोग अलर्ट नहीं रहेंगे तो उनको अलर्ट कर दूँ मैं, इनकेस वो लोग अलर्ट नहीं रहेंगे तो खोटा उनसे मिस हो जाएगा गलती से, ठीक है। चलिए वेट करते हैं। तो गाइस देखिए थोड़ा बहुत अपसाइड मूव आया है, 484 हमारा टारगेट टच, टच हो चुका है, क्योंकि हमने तो 483 से 487 की रेंज दी थी और 485 का भी हाई बना चुका है। तो मैं ये भी अपडेट कर देता हूँ हमारे टेलीग्राम यूज़र्स को, टारगेट अचीव हो चुका है, ठीक है। 484 हाई मेट, वैसे 485 बना है बट मैं 484 लिख रहा हूँ because ज़्यादातर लोगों ने 484 के आसपास बुक कर लिया होगा, ठीक है। अब देख सकते हैं, अब इसमें आपको मैं रीज़न बताता हूँ ये ट्रेड का रीज़न क्या था। वैसे मैं जनरली रीज़न नहीं बताता हूँ, बट मैं आपको इस ट्रेड का रीज़न बताता हूँ ताकि आपकी भी थोड़ी बहुत लर्निंग बढ़े। मैंने टेक्निकल एनालिसिस की वीडियो 2 बना चुका हूँ, उसमें मैंने तो सारी डिटेल्स वैसे तो बता दी है, पर इसमें भी मैं आपको बता देता हूँ इसमें भी, ठीक है। आप देख सकते हैं मार्केट कॉन्स्टेंटली नीचे आ रहा है 1 मिनट कैंडल्स के हिसाब से, ठीक है। अब ऐसे में भी हमने सी ई बाय करके कैसे कमाया मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमने बाइंग प्राइस दी हमारी, ठीक है। ये bank nifty में दिखा रहा हूँ, लेकिन ऑप्शन में हमारी करीब करीब यहाँ बाइंग हुई और स्टॉप लॉस हमने यहाँ लगाया, ठीक है। और टारगेट हमारा था करीब करीब, मैं बताऊँ आपको, यहाँ के आसपास का टारगेट रखा था, ठीक है, जो कि अचीव हो चुका इसमें भी और ऑप्शंस में भी। तो रीज़न क्या था इस ट्रेड का, वेरी सिंपल, मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं जो पहली कैंडल थी 1 मिनट की, या तो मैं आपको पहले दिखा दूँ, ये जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, आप देख सकते हैं पहले भी एक बार प्राइस उधर टच हो चुका है, देख सकते हैं क्लियर। मैं आपको क्रॉस क्रॉस है लेके जाता हूँ। देखो ये वाली जो कैंडल है इसका प्राइस एग्जैक्ट वही लेवल पे आया, ठीक है, और उसके बाद आपको ऑब्वियसली एक्सपेक्ट करना था मार्केट का अपसाइड। उसमें भी कुछ रीजंस और थे जो मैंने मार्केट को अपसाइड के लिए श्योर लिया। अगर दूसरा ट्रेड आता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
गाइज एक हीरो वीरो ट्रेड हमने दिया है हमारे प्रीमियम चैनल में। आ, मैंने पहले से ही ऐड करवा दिया था वॉच लिस्ट में, thirty eight thousand two hundred का पी, ठीक है, फोर थर्टी फाइव से फोर फोर्टी की रेंज में बाय करने को दिया है। आइए चार्ट्स पे देख लेते हैं क्या सीन है इसका। चार्ट्स पे अभी देखिए कॉस्ट प्राइस के आसपास ही चल रहा है। मैं आपको entry, stop loss and target draw करके अभी दिखा देता हूँ कि क्या रहने वाला है, सो that हमारे लिए थोड़ा ईजी हो जाए। तो ये हमारी एंट्री है। अब ये फाइव मिनट कैंडल्स हैं तो मेरे को स्टॉप लॉस थोड़ा अच्छा खासा देना पड़ेगा, because ये scalping नहीं कर रहे हम। इस ट्रेड को टारगेट या स्टॉप लॉस अचीव होते होते हो सकता है पंद्रह बीस पच्चीस मिनट तीस पैंतीस चालीस मिनट भी लग सकते हैं। तो इसलिए हमको थोड़ा बहुत ऐसे फाइव मिनट कैंडल के हिसाब से स्टॉप लॉस एंड टारगेट उस हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा। तो मैं आपके सामने ही टारगेट लगाया है और मैं इसको दे देता हूँ टेलीग्राम में, because आपको भी थोड़ा बहुत ऐसे रहना चाहिए कि राइट मैं सही टारगेट्स दे रहा हूँ या नहीं, ठीक है। फोर सेवेंटी टू से लेके फोर सेवेंटी फाइव के आसपास हम पॉसिबल टारगेट दे रहे हैं, एंड किसी को ऊपर तक लेना है तो और ऊपर तक वेट कर सकता है। तो अगर कोई मूवमेंट आती है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ, ठीक है। तो guys after fifteen to twenty minutes हमारा टारगेट फाइनली अचीव हो चुका है। मैंने टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया है। तो अगर कोई दूसरा ट्रेड आता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ, ठीक है। अब
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
मार्केट ऊपर जाने का चांस लग रहा था तो मैंने scalping के लिए दिया है थर्टी एट थाउजेंड का सी ई फोर सिक्सटी फाइव से फोर सेवेंटी की रेंज में। मैं आपको चार्ट्स पे दिखा देता हूँ। ये स्लाइटली मेरे को स्लाइटली रिस्की लग रहा है because काफ़ी फास्ट फॉल आ रहा है, तो हो सकता है ये जस्ट एक रिट्रेसमेंट हो, बट मुझे यहाँ से लगता है कि मार्केट थोड़ा बहुत अपसाइड दिखाएगा। तो ये हमारी एंट्री प्राइस है, आप देख सकते हैं। मैं आपको स्टॉप लॉस भी दिखा देता हूँ लगा के। ये हमारा रहने वाला स्टॉप लॉस इतना बड़ा नहीं है, अगर स्टॉप लॉस हिट भी होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा तेरह या पंद्रह पॉइंट्स का होगा, और टारगेट भी मैं करीब करीब इतने का दूंगा। तो कोई मूवमेंट आती है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ, ठीक है। थोड़ा बहुत डाउटफुल लग ही रहा था, इसलिए हमारा देखो एस एल हिट हो चुका है। मैं टेलीग्राम पे भी अपडेट कर देता हूँ। अब देखते हैं कोई ट्रेड आता है तो मैं आपको फिर से अपडेट करता हूँ।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
तो गाइज़ अभी सिर्फ थोड़ी ही मिनट हुई है, मेरे को वापस से श्योरिटी हुई है कि कॉल लेना ही पड़ेगा। तो हमने थर्टी एट थाउजेंड का कॉल फोर सिक्सटी से फोर सिक्सटी फाइव से फोर सेवेंटी की रेंज में बाय किया है।
अब देख लेते हैं, मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ entry stop loss and target, because अब तो मुझे लग ही रहा है कि प्राइस ऊपर जाएगा because कुछ रीजंस है। तो मेरी जो एनालिसिस है उसके रीजंस के बेसिस पे मेरे को लगता है कि प्राइस ऊपर जाना चाहिए। आ, मेरी एंट्री प्राइस बना दी, अब ये हमारा स्टॉप लॉस, ठीक है। अब जितना स्टॉप लॉस है उतने के आसपास हम टारगेट लगाएंगे, बट रिजेक्शन कैंडल जो है रेड कलर की उससे थोड़ा पहले निकलने की ट्राई करेंगे। तो मैं because क्या है कि थोड़ा रिस्क रहता है क्योंकि रिजेक्शन कैंडल तक कभी-कभी नहीं भी जाता है, तो हम उससे पहले थोड़ा निकलने की ट्राई करेंगे, ठीक है। फिलहाल थोड़ा नीचे जाता हुआ दिख रहा है, बट don't worry, मेरे को तो लगता है ऊपर जाएगा ही। मैं टेलीग्राम पे भी इनको अपडेट कर देता हूँ कि पॉसिबल टारगेट क्या रहने वाला है। 485 एंड अबोव का मुझे टारगेट लग रहा है, जिसको 485 पे निकलना है वो निकल सकता है, उसको ऊपर लेना है वो ले सकता है, ठीक है। कोई मूवमेंट आती है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ। गाइस अभी सिर्फ एक दो मिनट ही हुई है और आप देख सकते हैं प्राइस ऊपर जाना चालू कर चुका है, 480 का हाई बना चुका है। मैं अपने टेलीग्राम यूज़र्स को अलर्ट कर देता हूँ ये कह के कि उनको स्लोली बुक करना चालू कर देना चाहिए, because क्या है जब तक वो लोग देखेंगे तब तक प्राइस और ऊपर चला गया होगा एज़ पर माई एक्सपेक्टेशंस। तो बोल दिया है मैंने, अब देखते हैं। लो 484 का तो हाई ऑलरेडी बना चुका है and I think four four eighty six भी बना चुका है, four eighty, four eighty seven चला जा, चला गया, टारगेट अचीव हो चुका है। इसको कहते हैं scalping. अब कोई न्यू ट्रेड आता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
38,400 का सीई हमने हीरो हीरो ट्रेड के लिए बाय करने दिया है, चार्ट पे देखते हैं। तो अभी कॉस्ट प्राइस के आसपास चल रहा है। जनरली ऐसा होता नहीं है कि पाँच पाँच ट्रेड हमको एक दिन में मिल जाए, बट आज पता नहीं कैसे मिले हैं, उत्तरायण के दिन, Makar sankranti के दिन ही। ये हमारा एंट्री प्राइस है। अब इसमें मैं आपको स्टॉप लॉस भी लगा देता हूँ। ये देखिए हमारा स्टॉप लॉस, ओके। अब स्टॉप लॉस के इक्वल मेरे को टारगेट लगाना है, तो देख लेते हैं कितना परफेक्ट रहेगा। 400 के आसपास का बेस्ट रहेगा, मैं टेलीग्राम पे कहता हूँ उनको 400 के आसपास का परफेक्ट है, हाँ बराबर है। If goes up then possible target 400 plus, okay ठीक है। कोई मूवमेंट आता है तो मैं आपको अपडेट करता हूँ, ओके गाइस। प्राइस ने ऊपर जाना चालू किया है, देखते हैं हाई कितना बनाया है। 392 के आसपास का हाई बनाया है, सॉरी हाँ 392 के आसपास का हाई बनाया है। Because अब क्या है कि थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग रहेगा ये ट्रेड, क्योंकि एंड एंड मोमेंट्स है अभी। तो मैं टेलीग्राम पे भी इनको अपडेट करना पड़ेगा मेरे को कि 392 का हाई बनाया है, सो that ये लोग अलर्ट रहे, ओके। कोई मूवमेंट आती है तो मैं आप लोगों को डेफिनेटली अपडेट करूँगा। गाइस 370 के रेट में हमने एग्जिट करवा दिया है, अ, 12 टू 13 पॉइंट्स के लॉस में, because मेरे को लगता है कि फास्ट मूवमेंट्स नहीं है और अगर आएगी भी तो अपसाइड का चांस थोड़ा कम लग रहा है। चार्ट्स पे भी आप देख सकते हैं ऑलरेडी हमारा जो एग्जिट करवाया उसके भी नीचे जा चुका है, ठीक है।
ज़्यादा नहीं, लेकिन दो तीन प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। वैसे मेरे को पसंद नहीं है ज़्यादा स्क्रीनशॉट्स दिखाना, फिर भी मैं आपको दिखाता हूँ जिन लोगों को ट्रस्ट नहीं होता है। तो चलिए, आज की ट्रेड समरी काफ़ी क्लियर है। जिसने अगर टेन लॉट्स के हिसाब से ट्रेड किया होता तो टेन के का प्रॉफिट ईजिली बन जाता, which is a good thing definitely. अब मेन बात पे आते हैं, जिसको भी हमारे टेलीग्राम पे फ्री में ऐड होना है प्रीमियम चैनल में, तो आप Sharekhan में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बेनिफिट्स लिखे हुए हैं। लाइफ टाइम आपको प्रीमियम चैनल में ऐड कर दिया जाएगा। डेली मार्केट के अपडेट्स एंड न्यूज़ आपको व्हाट्सएप पे मिलेंगी। वन ऑन वन गाइडेंस मिलेगी आपको इन्वेस्टमेंट एंड आपके पोर्टफोलियो के रिगार्डिंग। एंड ब्रोकरेज चार्जेस कम है जैसे लिखा हुआ है। अगर एक लॉट करते हो डेली तो thirty five rupees per lot, and अगर एक से ज़्यादा करते हो तो only twenty rupees per lot, जो कि discount broker के बराबर ही है, ठीक है। तो और किसी को अगर ब्रोकर चेंज नहीं करना है तो मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।